Hello dear student, welcome to Gurukul classes. मैं धर्मेंद्र गोस्वामी। जैसा पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं जियोग्राफी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज को। याद रखिएगा जो भी यहाँ क्वेश्चन दिए जा रहे हैं सब चैप्टर वाइज दिए जा रहे हैं, इसलिए एक एक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से देखें, ठीक। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक कृषि आधारित विनिर्माण उद्योग है। तो जो कृषि आधारित, देखिए मेन पॉइंट क्या है, एक कृषि आधारित विनिर्माण उद्योग। तो याद रखिएगा जो वनस्पति तेल होता है ना, इसे हम कृषि आधारित विनिर्माण उद्योग मानते हैं। और देखिए वनस्पति तेल आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग छोटे पैमाने पर आधारित है। तो याद रखिएगा वह उद्योग जो छोटे पैमाने पर आधारित है वो होता है जूता निर्माण। और जूता निर्माण की बात देखिए है ऑप्शन नंबर डी में, तो हमारे यहाँ डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विनिर्माण क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता। तो विनिर्माण क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा चीज नहीं आती है, तो याद रखिएगा अनुसंधान। जो अनुसंधान होता है ये विनिर्माण के क्षेत्र में नहीं आता है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, अगर यही आया होता कि इन सभी, सभी ऑप्शनों में विनिर्माण के क्षेत्र में कौन-कौन आते हैं, तो अंतरिक्ष यान बनाना ये भी विनिर्माण आ गया, कंप्यूटर निर्माण ये भी आ जाता, लोहा इस्पात ये भी, ये सब क्या है निर्माण से रिलेटेड है, तो इन सब निर्माण में आएंगे, लेकिन अनुसंधान जो होता है विनिर्माण के क्षेत्र में इसको नहीं रखा गया है। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक प्रकार का उद्योग अन्य उद्योगों के लिए ब-, कच्चे माल का उत्पादन करता है। तो याद रखिएगा जो आधारभूत उद्योग होते हैं, आधारभूत जो उ-, उद्योग होते हैं वो एक प्रकार का उद्योग अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है। तो जो अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन, मेन देखिए इसी पॉइंट को आपको याद रखना है, ये जो मेन अंडरलाइन जो कर रहे हैं केवल ये लाइन आप याद रखिएगा कि ये अन्य उद्योग कह सकते हैं कि कच्चे माल का उत्पाद करता है। तो कह रहे हैं कि वह उद्योग अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का जो उत-, जो उत्पाद करता है वो कौन सा है, आधारभूत उद्योग है, ये आपको याद रखना है, ठीक। फिर आ जाएंगे अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन पर आधारित उद्योग है। तो वो कौन सा रस, कौन सा उद्योग रसायन पर आधारित उद्योग है, तो याद रखिएगा उर्वरक जो होता है, उर्वरक उद्योग, जो उर्वरक उद्योग होता है ये रसायन पर आधारित उद्योग होता है। और उर्वरक उद्योग देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ सी राइट आंसर रहेगा, ठीक। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रौद्योगिकी नवाचार का तात्पर्य है। जो प्रौद्योगिकी नवाचार होता है इसका मतलब क्या होता है, तो याद रखिएगा उत-, प्रौद्योगिकी नवाचार का जो अर्थ होता है वो है अपदक्षता को समाप्त करना, अपशिष्ट का निस्तारण करना और प्रदूषण का नियंत्रण करना। ये सभी ऑप्शन क्या होते हैं, ये प्रौद्योगिकी नवाचार के तात्पर्य में इसके अर्थ में आते हैं। इन सभी का मतलब इससे लिया जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो डी होगा ये राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि प्रौद्योगिकी नवाचार का जो मतलब होता है अपदक्षता का जो आता है, अपदक्षता का समाप्त करना भी है, अपशिष्टों का निवारण या निस्तारण करना भी होता है, और ऑप्शन नंबर जो सी है प्रदूषण को नियंत्रण करना, ये सभी किसमें आते हैं, प्रौद्योगिकी नवाचार के अर्थ में आते हैं। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में नेपा नगर क्यों प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश में जो नेपा नगर जो है ये प्रसिद्ध है अखबारी कागज के निर्माण के लिए। और अखबारी कागज के निर्माण की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश में जो नेपा नगर है वो अखबारी कागज के निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किसे वनों पर आधारित उद्योग की श्रेणी में रखा जाता है? तो जो भी यहाँ फोर चीज़ बताई गई, जो फोर ऑप्शन बताए गए हैं, इनमें कौन है जिनको वन पर आधारित उद्योग की श्रेणी में रखा गया है? तो याद रखिएगा वन पर आधारित जो उद्योग रखा गया है वो है लाख उद्योग। लाख उद्योग देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी एक अर्थव्यवस्था में उत्पादन का स्वामित्व व्यक्तित्व होता है, व्यक्तिगत होता है? तो आपको केवल एक वर्ड बस ये लाइन याद रखनी है, एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन का जो स्वामित्व होता है वो व्यक्तिगत होता है। एक अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन का जो स्वामित्व होता है व्यक्तिगत किसी एक इंसान के हाथों में हो तो कौन व्यवस्था है, वो है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। और पूंजीवादी की देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारे यहाँ ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक जोड़ा सही मेल खाता है? देखिए ऑप्शन ए, बी, सी और डी ऑप्शन देखिए आए हैं। इन चारों ऑप्शन में जो मैच खाता हुआ है वो है लौह इस्पात उद्योग पिट्सबर्ग। ठीक, ये हमारा सही ऑप्शन है। बाकी ये सब हमारे क्या है, इनकरेक्ट ऑप्शन है, इसलिए हमारा जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी है कि लौह इस्पात उद्योग जो है वो पिट्सबर्ग से संबंधित है। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूती वस्त्र उद्योग किस प्रकार के आधारित उद्योग की श्रेणी में आता है? जो सूती वस्त्र उद्योग है वो किस प्रकार के आधारित उद्योगों की श्रेणी में रखा गया है? तो याद रखिएगा सूती वस्त्र उद्योग जो है ना ये कृषि आधारित, कृषि पर आधारित उद्योगों की श्रेणी में रखा गया है। और कृषि की बात ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारे यहाँ बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, कौन सा इसमें गलत बात बताई गई है। ऑप्शन ए, बी, सी और डी, इनको हमें पढ़ना पड़ेगा। ऑप्शन वन हमारा देखिए कह रहा है कि हुगली के सहारे जूट के कारखाने सस्ती जल यात्रा की सुविधा के कारण स्थापित हुए। तो बिल्कुल ये सही है कि जो हुगली के सहारे, हुगली जो नदी है उसी के सहारे जूट के कारखाने जो है सस्ती जल या, या, यातायात की सुविधा के कारण ही स्थापित हुए थे। तो हमारा पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। फिर सेकंड आ रहा है कि चीनी सूती वस्त्र एवं वनस्पति तेल उद्योग स्वच्छंद उद्योग हैं। ये हमारा ऑप्शन क्या है, हमारा ये इनकरेक्ट है। जो चीन, चीनी हो गया, सूती हो गया वस्त्र एवं वनस्पति जो तेल हैं वो स्वच्छंद उद्योग की कैटेगरी में नहीं आते हैं, इसलिए हमारा इनकरेक्ट हो गया। फिर हमारा अगला कह रहा है कि खनिज तेल, खनिज तेल एवं जल विद्युत शक्ति के विकास ने उद्योगों की अवस्थिति के कारण कारक के रूप में कोयला शक्ति के महत्व को कम कर दिया है। तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, सही है। फिर कह रहे हैं कि पतन, पतन नगरों ने भारत में उद्योगों को आकर्षित किया। जो पतन जो नगर, जो नगरें हैं वो सब क्या है, भारत में उद्योगों को उन्होंने आकर्षित किया। तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, सही है। असत्य जो बोला गया है यहाँ है ऑप्शन नंबर हमारा बी। तो बस हमें याद रखना है कि चीनी जो है, चीनी, सूती वस्त्र एवं वनस्पति तेल उद्योग जो है स्वच्छंद उद्योग की कैटेगरी में नहीं आते हैं और सत्य यही है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ जो बी होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विनिर्माण उद्योग में कार्य करने वाले श्रमिकों को क्या कहा जाता है। तो याद रखिएगा विनिर्माण उद्योगों में कार्य करने वाले जो श्रमिक होते हैं उन्हें नीले कॉलर श्रमिक बोलते हैं। और नीले कॉलर श्रमिक की बात देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि यहाँ पे जो विनिर्माण उद्योग में काम करने वाले जो श्रमिक होते हैं उन्हें नीलर कॉलर श्रमिक कहा जाता है। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा वह स्थान जो सूती वस्त्र उद्योग के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है वह स्थान है मैनचेस्टर। और मैनचेस्टर देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सूती, सूती वस्त्र के लिए उद्योग, सूती उद्योग के लिए जो सूती वस्त्र उद्योग के लिए जो प्रसिद्ध स्थान है वो मैनचेस्टर है। फिर आगे आएंगे, हमारा अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कृषि आधारित उद्योग है। देखो ऑप्शन ए में है सीमेंट उद्योग, ऑप्शन बी में है चीनी उद्योग, ऑप्शन सी में है यहाँ पे जलयान निर्माण उद्योग, ऑप्शन डी में है रसायन उद्योग। तो याद रखिएगा जो कि कृषि पर आधारित जो उद्योग है वो चीनी, हमें पता है गन्ने से चीनी बनती है, तो ये इसका रिलेशन किससे, कृषि से है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ये ऑलरेडी क्वेश्चन अभी आया था, ये कौन है, वो मैनचेस्टर है, तो हमारा ये राइट आंसर हो जाएगा, ये रिपीट हो रहा है क्वेश्चन। फिर देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि परंपरागत उद्योगों की स्थापना किसके समीप की जाती है। तो याद रखिए जो परंपरागत जो, जो, जो उद्योग होते हैं उसकी जो स्थापना की जाती है वह कच्चे माल उपलब्ध, उपलब्धता के समीप की जाती, जहां से कच्चे माल उपलब्ध किए जा सके हो, जहां से कच्चे माल उपलब्ध किए जा सकें वहां पर ही क्या होते हैं, परंपरागत उद्योगों की स्थापना की जाती है, ताकि कच्चे माल आने में आसानी हो फैक्ट्री में। ठीक, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ जो सी रहेगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि परंपरागत उद्योग परंपरागत औद्योगिक इकाइयों में होने वाले नुकसानों में किसे शामिल नहीं किया जाता? तो याद रखिएगा, परंपरागत उद्योगों की इकाइयों में जिसको जि, जिसको नहीं शामिल किया जाता, जिस नुकसान को, उसे हम कहते हैं रोजगार के अनुपात में कमी। रोजगार के अनुपात में कमी जो होती है ना, इसको नुकसान में शामिल नहीं किया जाता परंपरागत उद्योगों की इकाई में। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी हो गया है राइट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, लेकिन अगर यही क्वेश्चन होता कि इन सभी ऑप्शन में परंपरागत उद्योगों औद्योगिक इकाइयों में होने वाले नुकसान में किसे शामिल किया जाता है, तो ध्वनि प्रदूषण की समस्या को भी शामिल किया जाता है, पर्यावरण प्रदूषण को भी समस्या को शामिल किया जाता है और मानव की स्वास्थ्य संबंधी समस्या को भी क्या किया जाता है, शामिल किया जाता है। लेकिन किसको शामिल नहीं किया जाता, रोजगार के अनुपात में कमी को इसमें शामिल नहीं किया जाता। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व प्रसिद्ध रूर कोयला औद्योगिक क्षेत्र किस यूरोपीय देश में स्थित है? तो याद रखिएगा, विश्व प्रसिद्ध जो रूर कोयला जो औद्योगिक जो क्षेत्र है यह स्थित है जर्मनी में। और जर्मनी देखिए ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ ए यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि विश्व प्रसिद्ध रूर कोयला औद्योगिक जो क्षेत्र है वो जर्मनी में स्थित है, यूरोप के जर्मनी देश में स्थित है। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वर्तमान समय में वर्तमान समय में जर्मनी में स्थित रूर औद्योगिक क्षेत्र को किन समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है? तो याद रखिएगा, वर्तमान में जर्मनी में स्थित जो रूर औद्योगिक जो क्षेत्र है उसको जिन समस्याओं का सामना कर करना पड़ रहा है वो है कोयले के उत्पादन में कमी, फिर सेकंड है औद्योगिक अपशिष्ट की समस्या और तीसरा है वायु प्रदूषण की भी समस्या। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा ना, डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना कि वर्तमान में जर्मनी में स्थित जो रूर औद्योगिक जो क्षेत्र है इन्हें जिस समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वो पहला है कि कोयले के उत्पादन में कमी, कोयला बहुत कम मिल रहा है। फिर क्या औद्योगिक अपशिष्ट की समस्या, जो औद्योगिक जो भी कचड़े निकल रहे हैं वो उसको कहाँ पे डंप किया जाए, इससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैल रहा है, ये भी एक समस्या है। और तीसरी क्या है, वायु प्रदूषण की भी समस्याएं हो रही हैं। ये सारी समस्याएं हैं, ठीक। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी रहेगा ये सभी को हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उच्च प्रौद्योगिकी उद्योगों में कार्यरत श्रमिकों को क्या कहा जाता है? जो उच्च प्रौद्योगिकी, जो बड़े बड़े अच्छे अच्छे पोस्ट पर होते हैं बड़ी बड़ी कंपनियों में, कह रहे हैं उच्च प्रौद्योगिकी उद्योगों में कार्यरत जो श्रमिक होते हैं, जो काम करने वाले लोग होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा, जो उच्च प्रौद्योगिक उद्योगों में जो कार्यरत जो श्रमिक होते हैं उन्हें सफ़ेद कॉलर श्रमिक कहा जाता है। और सफ़ेद कॉलर श्रमिक देखिए है ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी में, तो हमारे यहाँ बी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिलिकॉन वैली किस उद्योग के लिए उपयुक्त मानी जाती है? तो याद रखिए जो सिलिकॉन वैली है यह उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए उपयुक्त मानी जाती है। और उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग की बात देखिए है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारे यहाँ बी यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सिलिकॉन वैली जो है उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए उपयुक्त मानी जाती है। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का कौन सा महानगर उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए प्रसिद्ध नहीं है?
तो याद रखिएगा भारत का वह महानगर जो उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए प्रसिद्ध नहीं है वो है विशाखापत्तनम। और विशाखापत्तनम देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। हाँ, अगर ये क्वेश्चन होता है कौन कौन प्रसिद्ध है, तो याद रखिएगा भारत का वह महानगर जो उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है वो बेंगलुरु भी है, हैदराबाद भी, पुणे भी है, और लेकिन प्रसिद्ध जो नहीं है वो कौन है, वो है विशाखापट्टनम। ठीक, फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब ऑप्शन ए बी थ्री देखिए वन टू थ्री दिया गया है, अब इनमें हमें चूज करना है, उसके अकॉर्डिंग कूट जो यहाँ दिया है ओ ए बी सी डी उसको हमें चूज करना है। देखिए पहला हमारा ऑप्शन कह रहा है कि लौह इस्पात उद्योग आधुनिक सभ्यता की आधारशिला मानी जाती है। तो जो लौह इस्पात उद्योग है वो आधुनिक सभ्यता की आधारशिला मानी जाती है, ये बिल्कुल ही ऑप्शन हमारा क्या है, सही है, बिल्कुल बात सही है। और दूसरा कह रहा है कि सूचना प्रौद्योगिकी स्वच्छंद उद्योग कहलाता है। तो याद रखिएगा सूचना प्रौद्योगिकी जो होता है वह स्वच्छंद, स्वच्छंद उद्योग ही कहलाता है, इसलिए ऑप्शन हमारा ये भी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि कागज, लाख, अखबारी कागज रासायनिक आधारित उद्योग के अंतर्गत आते हैं। तो हमें पता है कि ये रासायनिक बिल्कुल भी नहीं आते हैं, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो यहाँ हो जाएगा जो थ्री रहेगा ये रॉन्ग हो जाएगा। और सही कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर दो, ये दोनों सही है। और ये ऑप्शन किस में आया है, ऑप्शन नंबर ए में आया है। ए और दो, एक और दो दोनों, तो एक और दोनों की जो सही की बात की गई है ऑप्शन नंबर ए में की गई है, इसलिए हमारा ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर आ जाएंगे, देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असंगत है, कौन सा गलत है, हमें ये बताना है। वन टू थ्री फोर जो भी ए बी सी डी दिया है। पहला ऑप्शन देखिए हमारा क्या कह रहा है कि प्रौद्योगिकी नवाचार से ही पर्यावरण का संरक्षण संभव है। तो ये हमारा ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है कि प्रौद्योगिकी नवाचार से ही पर्यावरण का संरक्षण संभव है। फिर ऑप्शन बी कह रहा है कि कम जनसंख्या वाले देशों में विनिर्माण उद्योग विकसित नहीं होते हैं। तो ये बिल्कुल भी गलत है कि चाहे कम जनसंख्या वाले हों या ज़्यादा जनसंख्या वाले हों, उसमें विनिर्माण प्रौद्योगिकी जो उद्योग होता है वो विकसित होते हैं। और यहाँ कह रहा है नहीं होते हैं, इसलिए गलत हो गया। फिर कह रहा है कि पिट्सबर्ग को जंग का कटोरा कहा जाता है। तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या है, सही है कि पिट्सबर्ग को जंग का कटोरा कहा जाता है। फिर ऑप्शन डी में है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था लाभ अर्जित अर्थव्यवस्था मानी जाती है। ये भी बिल्कुल सही है कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है वो लाभ अर्जित, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाने वाली अर्थव्यवस्था मानी जाती है, ये भी बिल्कुल सही है। और क्वेश्चन कह रहा था कौन इसमें असंगत है या कौन सा गलत इसमें ऑप्शन दिया गया है, वो है ऑप्शन नंबर बी। इसलिए हमारा जो आंसर होगा वो आंसर नंबर हमारा बी जो होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो बी को हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब आ जाएंगे अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। देखिए यहाँ एक तरफ दिया है प्रमुख उद्योग और एक दिया है स्थान। ये जो उद्योग हैं ये किस स्थान से संबंधित हैं हमें ये बताना है, और साथ साथ दिए गए कूट को हमें क्या करना है, इसको हमें चूज भी करना है।
देखिए पहला ऑप्शन कह रहा है लौह इस्पात। जो लौह इस्पात है ये कहाँ से संबंधित है? तो ये संबंधित है लग्जमबर्ग से। लंबा लग्जमबर्ग देखिए है ऑप्शन नंबर थ्री में, तो हमारा यहाँ थ्री पे इसको मिला देंगे। फिर क्या है सूती उद्योग। सूती उद्योग इन चारों ऑप्शन में किससे संबंधित है? तो याद रखिए जो सूती उद्योग है ये संबंधित है फिलाडेल्फिया से, और फिलाडेल्फिया देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो इसको एक में मिला देंगे। फिर देखिए स्वच्छंद उद्योग, जो स्वच्छंद उद्योग होता है ये कहाँ से, ये कहाँ संबंधित है? ये है सैन फ्रांसिस्को से, और सैन फ्रांसिस्को देखिए है ऑप्शन नंबर सेकंड में, तो इसको सेकंड से मिला देंगे। अब एक ही बचा हमारा मिट्टी का और जो बर्तन है इस कहाँ संबंधित है? ये मुल्तान से संबंधित है, तो इसको इससे मिला देंगे। ठीक, अब यहाँ पे देखेंगे इस, इसके अकॉर्डिंग जो भी हमने चूज किया है इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा हमारा ऑप्शन सही है? हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी को अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें हमारा ये सारे ऑप्शन क्या करेंगे, मैच कर जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे ये राइट आंसर हो जाएगा। ए मिला है किससे हमारा? ए मिला है थ्री से, बी मिला है वन से, सी मिला हुआ है टू से और डी मिला हुआ है हमारा फोर से। ठीक, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी होगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो मे भी आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए आज की क्या करते हैं, इतना ही रखते हैं। और हाँ, अगर आपको सारी चीज़ समझ में आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक एटलीस्ट कर दिया करें, क्योंकि आप यही सिर्फ कर सकते हैं हमारे लिए और कुछ भी नहीं। तो आप केवल वीडियो को लाइक कर दिया करें, बस हो गया। ठीक, तो चलिए आज की इतना रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.